हलो दोस्तों नमस्कार कैसे हैं आप आप सभी का आपके अपने योट्यूब चेनल मोर क्रेटिव पर स्वागत है आईए जाने बड़े लंबे अर्शों बाद आया है 36 गड़ आरक्षक पुलिस भरती का फैसला और वहा फैसला आवे दको के पक्ष में आया है इलासपूर हाई कोर्ट ने यह फैसला दिया है जानते हैं पूरा फैसला और सरकार का जवाब देखेंगे कि सरकार ने क्या कहा था तो चलिए शुरू करते हैं आज आपके काम की खबर यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरू करिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक कर लें डिजीटल इंडिया में देश का तता प्रदेश का हर युवा हर नागरिक जानकारियों से अपडेट रहे निरस्त नहीं होगी 2018 आरक्षक भरती हाई कोर्ट ने दिये हैं सारेरिक दक्षता परिच्छा लेने के आदेश इससे पहले नई कांग्रेस सरकार ने दिये नहीं है कि प्रदेश के युवा खाली बेरोजगार कैसे बैठे रहेंगे सरकार के आदेश को हाई कोर्ट ने किया निरस्त बाइस सो उनसाट पदों पर यह भरती हुई थी और यह भरती खुब चर्चा में चली जाहे वो सोसल मीडिया पर हो समाचार पत्रों पर हो या फि फैसला आवेदकों के हित में आया है तो चलीए देखते हैं 24 फरवरी की जानकारी है साल 2018 में हुई 36 गड़ पुलिस आरक्षक भरती परिक्षा अब निरस्त नहीं होगी खुसी की बात है सोमार को इसे लेकर हाई कोर्ट का फैसला आया है राज में सरकार बदलने के बाद इ कीव जस्टिस पियार रामचंद्र मेनन वजस्टिट पीपी साहु की बेंच ने इस मामले में फैसला सुनाया है कोर्ट की तरफ से का गया है कि भरती प्रकिरिया निरस्त किये जाने के सरकार के आदेश को अमानिक किया जाता है साथ ही 90 दिनों में सारीरिक दक्षता परिक् इसके बाद आए अंकों के आधार पर भरती होगी और फिर ज्वाइनिंग होगी यह भरती 229 पदों के लिए होनी है जानकारी के मुताबिक पुलिस विभाग ने 39 दिसंबर 2017 को आरक्षक के 229 जीडी पदों के लिए भरती विग्यापन जारी किया था इसमें आवेदन जमा करने की तारिक 4 परवरी 2018 थी लिकित परिक्षा की तारिक 30 सितंबर 2018 और 4 अक्टूबर 2018 को माडल आंसर की जारी की गई थी साथ ही अभ्यर्तियों की सारे दे दक्स्ता परिक्षा 26 अप्रेल से 12 जून 2018 के बीच ली गई थी चुनाव के बाद राज्य में नई सरकार बनी और परिक्षा के बारे में इस बरती के बारे में इससे नाराज उम्मिद्वारों ने कोर्ट में सरन ली तब हाई कोर्ट की सिंगल बेच ने 12 दिसंबर 2019 को पुलिस महा निदेसक के आदेश को यथावत रखते हुए याची का खारिच कर दिया बाद में इस आदेश के खिलाब अभ्यर्कियों ने अधिवक्ता नौसीन अलिसाइद अन्य के माध्यम से 15 अपिल प्रस्तूत किया जिस पर यह फैसला आया है बहुत अच्छा फैसला है देर आये दुरस्त आये इसमें 61,511 उम्मिदार उत्तिन हुए थे इसी बीच प्रदेश में सत्ता का हस्तान तरन हु और कांग्रेस की सरकार बन गई राज में कांग्रेस की सरकार बनने के बाद इस भरती को निरस्त कर दिया गया था पुलिस महानी देशक के निरनय को चुनक्ति देते हुए अभैराज यादो बाबुलाल अमेद सहीद 15 अन्य आविदकों ने कोट में याची का दायर की और सासन ने अपने जवाब में कहा कि विग्यापन जारी करना याविदन जमा करने के दिनांग तक कंडी का 463 नियम वर्ष 2007 के संसोधित हुए नीमों के अंतरगत भरती वर सारीरिक दक्षता परिच्छा ली गई थी जिसमें यह उल्लेक है कि पूरुस अभ्यरतिय के लिए 1500 म की दोड समय 5 मिनट 40 सेकेंड एवं महिला अभ्यरतिय के लिए 800 मिटर की दोड समय 3 मिनट 20 सेकेंड में पूरी करनी है संसोधित नियम 23 फरवरी 2018 को गजट नोटिपिकेशन के अंतरगत संसोधित हुआ था जबकि आविदन जमा करने की अंतिमतिती 4 फरवरी 2018 थी एवं उस सांग तक नियमों में संसोधन नहीं हुआ था मतलब कांग्रेस सरकार ने कोर्ट को यह जवाब दिया था कि जो नोटिपिकेशन दौल को ले करके है वह पहले जारी कर दिया था लेकिन भरती के विज्यापन में इसे संसोधित नहीं किया था इसलिए हमने पुलिस महानिदे सक को आदेश देकर यह भरती निरस्ट करा दी थी इसलिए यह तरूटी सामने आने पर पुलिस महानिदे सक ने भरती परिक्षा को रद कर दिया सासन न अपने जवाब में यह भी कहा कि गजट नोटिपिकेशन 27 सितंबर 2019 के द्वारा पूर की सारी दक्षता परिक्षा जि कुछ गलबड़ी पाई गई थी इसलिए सरकार ने यह परिक्षा निरस्ट की थी लेकिन कोर्ट में अपने जवाब पेश किये और कोर्ट का फैसला अब आवेदकों के पक्ष में आया है कि सारी दक्षता पुना होगी अर्थात लिखित परिक्षा में पास हुए अभ्यार प्रदेश में पुलिस की सेवा दें तो इस प्रकार से अपडेट था यति आपको जानकारी पसंद आये हो तो वीडियो को लाइक जुरू करिएगा और अभी तक आपने चेरल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी प्रकार की जानकारी हों कि इने चेरल को तथा नेक्स्ट वीडियो के लिए बेल आइकान पर क्लिक कर दें ताकि अगला वीडियो आपको सिर्था से मिलें मिलते हैं सर्फ अगले इसी प्रकार आपके काम की ख़बर के साथ तब तक के लिए जहीं जय भारत